हेलो एवरीवन, नमस्कार। हम्म, आशा करता हूँ सब अच्छे हैं आप। माफ़ी चाहूँगा, दो तीन से हमने लेक्चर कुछ नहीं बनाया है। I was busy with something जो कि नाउ अब रिजॉल्व हो चुका है और continuously we are back. Already आपको पता है हमारे enviorment की सीरीज़ में ये हमारा तीसरा लेक्चर है। ऑलरेडी दो लेक्चर हम enviorment और इकोलॉजी पे हम बना चुके हैं। आज की डेट में हम Ecotone पे और बाकी नीच पे बात करेंगे। इसके अलावा जो GROGRAPHY का जो सीरीज़ है वो भी हमने कंप्लीट चल रही है हमारी, दस लेक्चर ऑलरेडी हम उसको दे चुके हैं, बाकी हमारा चल रहा है। Plus polity also going on, economy हम ख़त्म कर चुके हैं, दैट्स सीरियसली अमेजिंग। तो आप जाओ देखो यार लेक्चर, उनको पढ़ो समझो। बट एक और चीज़ है, आपको सिर्फ वीडियो देखने से कुछ नहीं होगा, at least try after the video कि आप अपनी बुक्स में से रिवाइज करो, because of this everything comes from the book. ठीक है, मैंने अपने आप नहीं बनाया या फिर किसी ने अपने आप नहीं बनाया, हर जगह से कहीं ना कहीं से रिसर्च हुई, उसके बाद वो बुक्स में आया और मैंने बुक्स में से पढ़ा, आपको बुक्स में से बता रहा हूँ। इसमें सब इंक्लूड है। ये बेसिकली शंकर आईएएस का, दृष्टि आईएएस का और बाकी एक दो चीज़ों का मिला जुला रूप है, तो उसको हम आपको बता रहे हैं। ध्यान रखिएगा, जब तक आप ऑन डेली बेसिस या फिर वीकली बेस पे आपका आप चीज़ों को रिवाइज नहीं करोगे, रिवाइज करने के साथ साथ आप क्वेश्चन आंसर्स पुट नहीं दो नहीं करोगे, आप टेस्ट सीरीज नहीं करोगे, नथिंग विल हैपन। ओके, कोई आउटकम निकलने वाला है नहीं, you will be not come with a flying colours, कुछ नहीं होने वाला। Try as hard as you can, because of UPSC is not just एक मजाक नहीं है, सिर्फ एक पेपर नहीं है। This actually something that you have to give in once in a life. Okay, so let's do it. First of all, ecotone क्या होता है बेसिकली, Edge Effect क्या होता है, Edge Species क्या होते हैं, Ecological Niche क्या होता है, ये हम पढ़ेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे एक्चुअल में क्या है। अगर आप इस इस पूरे वीडियो को देखो या फिर इस पूरे पिक्चर को देखो तो आपको कुछ चीज़ समझ में आएगी, और वो समझने लायक क्या है कि इसको एक बार पिक्चर को देखो, यहाँ से ये एक लैंड एरिया है, ठीक है, ये लैंड एरिया पे यहाँ पे घासें हैं, यहाँ पर बत्तख है, ये है, ठीक है, ये लैंड सिस्टम है, ये एक्वेटिक सिस्टम है। जब ये दोनों आपस में आके मिल रहे हैं कहीं पे, ठीक है, तो इसे एक Ecotone कहा जाता है, एक junction. And ecotone is a zone, junction और transition area between two biomass diverse ecosystem, जहां पर दो बायोमास आके मिल जाएं उसे बेसिकली हमें Ecotone कहा जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर दो बायोमास कौन से मिल रहे हैं ये देखो, एक आपका लैंड एरिया मिल गया, दूसरा आपका एक्वेटिक एरिया मिल गया। तो इन चीज़ों का बहुत ध्यान रखिएगा। Ecotone is a zone where two communities meet and integrate, जहां पर आप देखोगे ये एक कछुआ है, यहाँ पे ये पानी में जा सकता है, बत्तख है वो यहाँ पर आ सकती है। ये दो कम्युनिटीज हैं जो आपस में इंटरचेंज कर सकती हैं, ये दोनों जगह रह सकते हैं, they don't have any problem. तो इनके लिए बेसिकली ये एक Ecotone काउंट हो जाएगा। वहीं अगर आप यहाँ पर कम्युनिटी के जरा, कम्युनिटी के अलावा घास की बात कर लें, पौधे की बात कर लें, ये दोनों एक जंक्शन पे मिल रहे हैं और ये वहाँ पर अपना फल फूल रहे हैं, that's basically called ecotone. Example के लिए मैंग्रोव सिस्टम है जो कि रिप्रेजेंट करता है eco, ecotone between marine and terrestrial ecosystem. Same like जो मैं आपको इसका एग्जाम्पल दे रहा हूँ। अदर एग्जाम्पल पे आप ग्रासलैंड ले लो, एस्चुरी ले लो, रिवर बैंक, मार्शलैंड ले लो, तो ये भी Ecotone के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। अब एक बार इस इमेज को दोबारा देख लो, यहाँ पर डेसिडियस फॉरेस्ट है, ठीक है, ये आपका ग्रासलैंड स्पीसीज है। तो जब ये दोनों, ये ग्रासलैंड वाले और डेसिडियस फॉरेस्ट वाले आपस में मिल रहे हैं, ये भी एक तरीके का Ecotone है। तो यहाँ पर ये वाला जो पूरा एरिया है, यहाँ से ये Ecotone के एरिया में आ जाता है, जहाँ पर दो स्पीसीज, दो कम्युनिटीज आपस में आके मिलती हैं, ओके। अब इसके बेसिकली कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, देखो कैरेक्टरिस्टिक्स में ज़्यादा डीपली जाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ छोटा सा जो मैंने अभी आपको बताया वो समझिएगा। चाहे ग्रासलैंड हो, फॉरेस्ट हो, फॉरेस्ट और डेजर्ट हो, जहाँ it has a condition intermediate and adjacent ecosystem and zone of tension, जहाँ पर दो जोन आपस में मिल जाएँगे वहाँ टेंशन भी बढ़ेगी। तो जब दो लोग आपस में मिलेंगे तो टेंशन तो बढ़ने का कारण बनता बनता है। तो ऑब्वियसली जब वो जंक्शन मिलेगा, जब वो आपस में आएँगे तो दोनों के बीच में यहाँ से पानी भी आएगा, यहाँ से इसका इरोजन भी चालू हो जाएगा, तो टेंशन बढ़ेगी। बट वहाँ पर दो कम्युनिटीज आगे मिल रही हैं, that's basically called the eco, ecotone. Usually the number of the population density of the species of an outgoing community decrease as we move away from the community और इकोसिस्टम। तो ऑब्वियसली बात है, कुछ ना, अब यहाँ पर पॉपुलेशन जो डेंसिटी है या फिर स्पीसीज है वहाँ पर डिक्रीज होने के, आउटगोइंग जो चल रही है वो डिक्रीज होने के चांसेस बढ़ जाएँगे because of the eco, ecosystem, कि वहाँ की कम्युनिटी यहाँ पर सर्वाइव नहीं कर पाएगी, यहाँ की कम्युनिटी वहाँ सर्वाइव नहीं कर पाएगी, और जब वो सर्वाइव कर रहे हैं तो वो कम्युनिटी बहुत ज़्यादा लेस हो जाती है। तो जस्ट ध्यान रखिए छोटी सी चीज़ को। A well developed ecotone contains some organisms which were entirely different from that one of the adjoining community. अब एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आपने कभी भी इन्वेसिव स्पीसीज का नाम सुना होगा। इन्वेसिव स्पीसीज वो होती हैं जो उस एरिया की नहीं होती जहाँ पर है। फॉर एन एग्जाम्पल के लिए आपके, आपके एरिया के अंदर बेसिकली आम होते हैं, ठीक है, आप ऐसे एरिया में रहते हैं जहाँ पर आम ज़्यादा होते हैं, लेकिन एक ऐसी स्पीसीज है जो कि उस आम के एरिया में नहीं रह सकती और आम उसके एरिया में नहीं रह सकता, और उसको आप कर्नाटका से कहीं से लेके आ जाओ या मालदीव से लेके आ जाओ, अंडमान निकोबार से लेके आ जाओ और उस आम वाले एरिया में लगा दो, तो जब ये दोनों आपस में टेंशन क्रिएट कर रही हैं एक दूसरे के, एक दोनों को एक दूसरे से हार्म, हार्म हो सकता है, तो जब वो स्पीसीज अगर वहाँ पर चली जाएगी आम वाले एरिया में, तो जो, जो स्पीसीज है यानी वो पौधा है अगर वहाँ चला जाता है तो वो उसके लिए क्या हो जाएगा, एक इन्वेसिव हो जाएगा कि वो कहीं दूसरी जगह से वहाँ पर आया है, और उसकी वजह से वो आम की सारी की सारी जो पूरे पूरे पेड़ हैं वो सारे खराब हो जाएँगे। तो ये बेसिकली एक तरीके से एक इन्वेसिव स्पीसीज कहा जाता है। और मैं क्यों बता रहा हूँ इन्वेसिव स्पीसीज के बारे में, a well developed ecosystem contains some organisms, okay, which are entirely different from that of the adjoining community.
जो पानी के अंदर रह रहा है या फिर जो लैंड के अंदर रह रहा है, इनमें से कहीं ना कहीं तो ऐसी स्पीसीज होगी जो कहीं ना कहीं दूसरे को हार्म फैलाएगी, हार्म हार्मफुल होगी। अब सेम जो स्पीसीज अगर वो अगर वो एकदम से लैंड वाले एरिया पे चली जाए जिसको बिल्कुल ही लैंड पसंद ही नहीं है, या फिर मगरमच्छ वहाँ का यहाँ पर आ जाए, मगरमच्छ तो लैंड के लिए एक इन्वेसिव रहेगा ना, तो वो ऑटोमेटिकली जो वहाँ की एडजॉइनिंग कम्युनिटी है उसके लिए हार्मफुल हो जाएगा। समझ चुके हैं? Ecocline क्या होता है? Ecocline हो जाएगा a zone of gradual but continuous change for the ecosystem to another when there is no sharp boundary between the two in terms of species composition. Ecocline occurs across the environment, gradient, gradual change, biotic factors such as altitude, temperature, thermocline. ये बेसिकली Ecocline कहा जाता है। फॉर एन एग्जांपल के लिए ये ये आपका भारत है, ठीक है। यहाँ से आपकी बीच में से आपकी एक ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन जा रही है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जा रही है, ठीक है। और यहाँ पर आपको बताई है, यहाँ से आपकी जीरो डिग्री की लाइन जा रही है इक्वेटर, ये साढ़े तेईस डिग्री की है, आप इससे ऊपर जाओगे तो साढ़े छियासठ डिग्री की लाइन आ जाती है, ठीक है। साढ़े छियासठ डिग्री पे क्या हो जाता है, आपका पोलर सिस्टम आ जाता है। Ecocline क्या हो जाएगा, यहाँ के लोग यहाँ सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, यहाँ के लोगों के लिए यहाँ सर्वाइव करना मुश्किल हो जाएगा। तो इसको बेसिकली Ecocline बेसिकली कहा जाता है, zone gradual but continuous change. अब धीरे धीरे आप ऊपर जाओगे कंटिन्यूस चेंज हो जाएगा, पहले थोड़ा कम टेम्परेचर, फिर टेम्परेचर, फिर टेम्परेचर, फिर टेम्परेचर, फिर टेम्परेचर बढ़ जाएगा, तो इकोसिस्टम भी चेंज हो जाएगा। यहाँ पर आपको बिल्कुल फॉरेस्ट मिल रहा है या फिर डेसिडियस फॉरेस्ट मिल रहा है, वहाँ आपको टुंड्रा मिलेगा, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा एक ग्रेजुअल चेंजेस आ जाएगा, दैट्स बेसिकली कॉल्ड Ecocline. समझ में आ गया? आगे देख लो Edge Effect क्या होता है। देखो Edge Effect भी बहुत ईजी है समझना, आप इसको छोटी सी चीज से समझो। Refers to change in population or community structure that occur at the boundary of the two habitat, यानी Ecotone. एक Edge Effect क्या है, इन दोनों Ecotone की वजह से जो वहाँ की पॉपुलेशन में जो चेंजेस आता है, ठीक है, कम्युनिटी में जो चेंजेस आता है, that's basically called Edge Effect. आपने एक तरीके का एक economy में आपने पढ़ा होगा Edge Effect वाला, बेसिकली ये economy में भी होता है। वहां पर क्या होता है, फॉर एन एग्जाम्पल के लिए एक economy का एग्जाम्पल समझाता हूँ। एक एक कंट्री के अंदर एक ऐसी इन्वेस्टमेंट होती है कि अगर एक कंटिन्यूसली एफडीआई आने में लग रही है, एक तरीके से एक एफडीआई ले लेते हैं जिसे कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कहा जाता है। अब वो इन्वेस्टमेंट इतनी है एक कंट्री के अंदर कि अगर वो इन्वेस्टमेंट चली गई तो उस कंट्री की जो हालत है वो खस्ता हो जाएगी, और वो अगर हालत खस्ता हो जाएगी तो तो फिर उस कंट्री के लिए दिक्कत हो जाएगी, और वो कंट्री एकदम से बिल्कुल गरीबी वाली कंडीशन में आ जाएगी, यानी कि रिसेशन आ जाएगा, नौकरियां चली जाएंगी, सब हो जाएगा। जब वो वहां से अगर चली गई तो इसको बेसिकली एक तरीके से Edge Effect में काउंट किया जाता है। समझ गए? तो यानी कि उसके रहने से चीजें थी, जैसी वहां से चली गई या फिर उससे उसके अगर वहां पर आने से या फिर जाने से इफेक्ट पड़े, तो that's basically called Edge Effect.
Sometimes the number of species and the population density of the sum of the species in the ecotone is much greater than other community is called its effect. मैंने आपको क्या बोला कि रहने से चीजें बढ़ जाती हैं या फिर घट जाती हैं, is basically called of its effect. तो यानी कि समटाइम्स किसी स्पीसीज के रहने से, उसकी डेंसिटी के रहने से अगर Ecotone के अंदर किसी कम्युनिटी की जो पॉपुलेशन है वो बढ़ जाती है तो इसे बेसिकली, बेसिकली एक तरीके से Edge Effect में काउंट किया जाता है। The organism which occur primarily और most evidently in zone are known of its effect. Basically कुछ ऐसी ऑर्गेनिजम्स होते हैं, कुछ ऐसे प्राइमरली कुछ एक तरीके से होते ऑर्गेनिज्म या फिर कुछ भी मान लो, एक कम्युनिटी मान लो, वो एबिडेंटली उस जोन के ऊपर एक तरीके से मोस्टली एबिडेंट होते हैं, यानी कि निर्भर होते हैं, तो इसको बेसिकली जो इफेक्ट होते हैं बेसिकली वो Edge Effect में काउंट हो जाएँगे। In the terrestrial ecosystem its effect specially applicable at the birds, obviously बात है बर्ड्स के ऊपर ज़्यादा होता है। For an example density of the bird is greater in the ecotone between the forest and the desert, इसकी वजह से बढ़ जाती है, ध्यान रखिएगा। Ecological niche क्या होता है? देखो Ecotone और niche में बहुत फर्क होता है। सेम habitat और niche में आप इसमें फर्क निकाल सकते हो। एक habitat के अंदर काफी लोग रह सकते हैं, काफी कम्युनिटी रह सकती है, बट एक niche के अंदर हर सारी कम्युनिटी नहीं रह सकती, ठीक है। इसको कहने का मतलब अगर मैं आपको बता दूँ, एक जंगल एक habitat है, क्या है? एक habitat है। उस जंगल के अंदर काफी जानवर रह सकते हैं, ऊँट भी है उसके अंदर, जिराफ भी है, शेर भी है, सब है, एक habitat है। सेम उसी तरीके से समुद्र है या फिर जो तालाब है वो एक habitat है। उस habitat के अंदर काफी, आ, काफी रह रहे होंगे, मछली भी रह रही होगी, मगरमच्छ भी रह रहे होंगे, बाकी छोटे मोटे जीव भी रह रहे होंगे, सब होंगे। लेकिन उस niche के अंदर क्या शेर रह सकता है क्या उस पूरा टाइम, यानी कि वो अपना सर्वाइवल सिर्फ उस तालाब से कर सकता है क्या? Not possible. क्या वो मगरमच्छ हमेशा लैंड पर रहकर ही अपना सर्वाइवल कर सकता है क्या? Not possible. उसे बेसिकली एक niche कहा जाता है, निक या फिर niche, बेसिकली कुछ भी कह लो आप उसे, I don't know how to pronounce this, but ठीक है। इसके अलावा अगर आप दूसरा देखोगे तो एक पूरा जंगल का habitat है, उसके अलावा शेर ने अपना एक अलग राउंड एक एरिया बना रखा है, उसके अंदर सिर्फ एक शेर ही शेर रह रहे हैं, शेर रह रही है, शेरनी रह रही है, लायन टाइगर ये सब, यानी कि लायन का अलग होगा, टाइगर का अलग होगा, लेओपार्ड का अलग होगा, ठीक है, और इसी तरीके से इन सब के अलग अलग रहेंगे। तो वो हर किसी के niche में या फिर उसके आवास में नहीं, उसके आवास के अलावा उसके स्पेशल घर में नहीं जा सकते, वहाँ पर नहीं रह सकते, तो उनके लिए क्रिटिकल सिचुएशन हो जाती है। That's basically called habitat in the niche. Niche refers to the unique functional role and positional species in its habitat or ecosystem. The function, functional characteristics of a species in habitat is referred as niche, that common habitat. Okay. In nature, many species occupy the same habitat, but they perform different functions. Okay. Habitat niche क्या होता है? Where it, uh, where it lives, food niche, it's where it eats, decompose, species complete with that. तो ये ऑब्वियस सी बात है, समझ जाओ। रिप्रोडक्टिव niche होगा, how, when it reproduction होगा, फिजिकल केमिकल हो सकता है। Niche plays an important role in the sorry conservation of organism. If we have to conserve species its native habitat, we should have knowledge about the niche requirement of the species. Okay, तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा, हर किसी के लिए एक स्पेशल नीच की होनी जरूरत है। सब लोग आवा, हर कोई एक, एक ना इसके लिए एक लाइन मशहूर है कि every habitat has a niche but every niche have don't have a habitat. ठीक है, तो इस चीज को समझने की कोशिश कीजिएगा, habitat एक अलग हो जाएगा और नीच एक अलग हो जाएगा। Okay, different between the niche and the habitat. Habitat of a species like address where it lives, whereas niche can be thought its profession, activities, response basically. Same उसी तरीके से जहाँ पर आप सब रहते हो, यानी कि एक ऑफिस, यहाँ एक प्रोफेशन के तौर पे अगर आ चुका है तो मैं आपको बता देता हूँ, आप सारे एक सोसाइटी में रहते हैं, अपने घर में रहते हैं, अपने सोसाइटी में हैं, लेकिन जहाँ आपका प्रोफेशन है वो आपका एक तरीके से नीचे, जिस ऑफिस में आप काम करते हैं वो आपका एक स्पेशल ऑफिसर है, स्पेशल नीक है या फिर नीचे जो भी है उस एरिया के अंदर स्पेशली वो आपका एरिया हो जाएगा। habitat क्या है वो तो आपकी सोसाइटी है, वहाँ आप सब मिलजुल के रह रहे हैं, सब रह रहे हैं, लेकिन आपके उस ऑफिस के अंदर, उस प्रोफेशन के अंदर, उस नीक के अंदर सारे लोग तो जाके नहीं रह सकते ना, स्पेशली कुछ कम्युनि-, कुछ लोग हैं जो स्पेशल वहाँ पर रह रहे हैं। So that's basically called niche is a unique for the species while many species share the habitat. जहाँ पर काफी स्पीसीज habitat तो शेयर करती हैं बट निक शेयर नहीं कर सकती। No two species in habitat can have the same niche. This is because of the competition with the another. Same शेर वाला मगरमच्छ वाला ले लो या फिर कोई भी ले लो, सेम पड़ेगा। For an example, a large number of different species insect may be pest of same plant but they can coexist, uh, they feed different parts of the same plants. तो ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। अब इस छोटे से चीज को समझ लो, which one of the following terms describe not only the physical space occupied by the organism but also its functional role in the community of organism. ठीक है, Ecotone क्या होता है, पहले क्वेश्चन को एक बार अच्छे से समझने की कोशिश करना। ये कह रहा है ऐसा कौन सा टर्म्स है जो डिस्क्राइब करता है सिर्फ, ना कि सिर्फ फिजिकल स्पेस, कोई ऐसा ऑर्गेनिज्म जो फिजिकल स्पेस भी ऑक्यूपाइड करता हो by an organism but also जो उसके फंक्शन ऑफ कम्युनिटी है वो भी दोनों आपस में शेयर होते हो। तो Ecotone में होते हैं बट Ecotone एक डिफरेंट कंडीशन है जहाँ पर दो बायोमास आके मिलते हैं, तो जहाँ पर physical space occupied by an organism but also it's functional, physical भी हो रहा है फंक्शनल भी हो रहा है, लेकिन इकोसिस्टम में फंक्शनल, फिजिकल और फिजिकल, फिजिकल और फंक्शनल नहीं हो सकते, वहाँ सिर्फ दो बायोमास मिलते हैं। Ecological Niche में हो सकता है क्या? यस, Ecological Niche में हो सकता है, जहाँ पर उनका फिजिकल स्पेस भी ऑक्यूपाइड है और फंक्शनल भी हो रहे हैं। ठीक है, एक तरीके से मैं दोबारा अगर मैं आपको समझाऊं तो आप एक ऑफिस के अंदर हो जहाँ पर आपका फिजिकल भी हो आप वहाँ पे और आपका प्रोफेशनल भी, आप फंक्शनल भी कर रहे हो, that's basically आपका वो ऑफिस यानी कि Ecological Niche है आपका, ठीक है, निक है जो भी है, सॉरी। अब इसके अलावा दूसरी चीज अगर आप देखोगे तो इस चीज को समझना, अब यहाँ पर मैं शेर का एग्जाम्पल ले लेता हूँ। शेर का एग्जाम्पल क्या है कि Ecological niche है उसके लिए। अच्छा ठीक है, तो एक उसका अलग नहीं, एक अलग उसने अपना एक, एक habitat में रह रहा है, एक habitat में रहने के साथ साथ उसने अपना एक अलग एरिया भी बना रखा है जहाँ स्पेशली वो अपने क्यूब्स को रखता है, यानी कि अपने बच्चों को रखते हैं। तो उस एरिया के अंदर वो अपना फिजिकली भी और फंक्शनल कम्युनिटी, फंक्शनल चीज़ें भी शेयर कर रहे हैं। तो उन्होंने एक अपना Ecological Niche बना रखा है। समझ गए हो, आपको समझ गए होंगे। Habitat में ऐसा नहीं होता, habitat सबका होता है, वहां पर वो अपनी सारी चीजें करते हैं। तो ये इसको बेस्ट डिस्क्राइब तो नहीं कर रहा, ठीक है। यहाँ पर आपको जो डिस्क्राइब कर रहा है, not only the physical, जो अच्छे से डिस्क्राइब कर पाए। होम रेंज ऐसा नहीं हो सकता। अब इसकी एक एक्सप्लेनेशन देख लो। Ecotone क्या होता है, बेसिकली ग्रास लैंड इन सबको जहाँ पर मैंग्रोव ये सब मिलते हैं, तो एक सिर्फ एक बायोमास है। Surrounding in which the organism lives, जहाँ पर वो सब रहते हैं, तो ऐसा तो हम इसको काउंट नहीं कर सकते। Ecological Niche की हम बेसिकली जहाँ पर फंक्शनल चीज़ें भी हो रही है और बेसिकली प्रोफेशनल आपका ऑक्यूपेशन भी वहीं पर हो, तो आप फिजिकली भी वहीं पर हो, ठीक है। होम रेंज क्या होता है? A home range is an area which an animal lives and moves on daily और periodic basis, bigger than habitat या फिर होम फिर ऑफिस, इस तरीके से हम इसे काम काउंट करते हैं, ठीक है। तो होम रेंज तो आपको एक जंगल या फिर habitat में काउंट कर लो, that's all enough, ठीक है। तो आज के लेक्चर में देखो इतना ही, मिलते हैं दोबारा लेक्चर में और अच्छे से कोशिश करेंगे। सॉरी यार, तो या ओके, तो दोबारा मिलेंगे। गर्मी बहुत हो रही है, लाइट गई हुई है, वी आर ट्राइंग कि हम आपको एक अच्छा लेक्चर दे पाएँ। दोबारा ट्राई करेंगे एक अच्छा लेक्चर लाने के लिए। दोबारा मिलते हैं। इसके बाद जो हमारा लेक्चर आने वाला है वो आपका इको GEOGRAPHY का होगा, जिसमें हम कुछ कोस्ट लाइंस पढ़ेंगे। उसके अलावा Polity चल रहा है तो Polity भी साथ साथ ले आएंगे। आज के लेक्चर में बस इतना ही। Thank you so much. Like and subscribe कर दिया करो यार, आपकी वजह से ही हम यहाँ पर बैठने वाले हैं। आप ही के लिए सारे फ्री लेक्चर्स बनाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपको एक अच्छा कंटेंट मिल पाए, एक ईजी वे में समझा पाऊँ आपको। सो, बस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, दोबारा मिलते हैं।